The cell. आज हम बात करेंगे CELL के बारे में, अर्थात कोशिका के बारे में। तो क्या होती हैं CELL, यानी हमारी कोशिकाएँ क्या होती हैं, उसके बारे में पढ़ेंगे। Cell is the basic structural and functional unit of the body. मतलब कोशिका हमारे शरीर की छोटी से छोटी इकाई होती है। टाइप ऑफ CELL, ये कितने प्रकार की होती हैं? तो ये दो प्रकार की होती हैं। There are two type of cell. First one prokaryotic cell and other one eukaryotic cell. मतलब CELL को दो भागों में बांटा गया है, एक प्रोकैरियोटिक और दूसरा यूकैरियोटिक सेल्स में। तो देखिए कुछ इस तरीके से हमारी एक CELL होती है जिनसे हमारा शरीर बना होता है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं प्रोकैरियोटिक CELL को। तो prokaryote cells are lack a nucleus and other organelles. मतलब इसमें न्यूक्लियस और इसके अदर ऑर्गेनल्स का लैक होता है, मतलब कमी होती, अभाव होता है। Prokaryotes are divided into two groups, जिनको दो भागों में बांटा गया है, the bacteria and the archaea. Prokaryotes are a small single cell organism, बहुत छोटे छोटे एक सिंगल CELL ऑर्गेनिज्म होते हैं। एग्जाम्पल ऑफ प्रोकैरियोट्स, तो इसके एग्जाम्पल में blue green algae, bacteria and mycoplasma ये आते हैं इसमें एग्जाम्पल में। तो prokaryotes bacteria are the most common and multiply very fast. मतलब ये कॉमन बैक्टीरिया होते हैं जो बहुत जल्दी मल्टीप्लाई कर जाते हैं, मतलब अपनी संख्या को बहुत जल्दी जल्दी बढ़ा लेते हैं। They are single cell and range in size point two से टेन माइक्रोन तक होता है। मतलब ये बहुत छोटे छोटे, बहुत छोटा छोटा होते हैं ये, जो नॉर्मल हमें आंखों से दिखाई भी नहीं देते हैं। यूकैरियोट्स की बात करते हैं अगला। तो यूकैरियोट्स क्या होते हैं? तो eukaryotic cell have a nucleus. जैसा कि आपने देखा था कि प्रोकैरियोट में न्यूक्लियस नहीं था, इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंस होता है। इसमें जो आते हैं वो फाइलम्स होते हैं, जैसे protozoa, phylum, fungi, plantae and animals, that means animalia, all have eukaryotic cell. ये जितने भी होते हैं सब में यूकैरियोटिक CELL पाई जाती है। They are classified under the kingdom Eukaryota. मतलब अगर हम बात करते हैं यूकैरियोटा की, तो उसके अंडर में ये सारे फाइलम आते हैं, phylum protozoa, fungi, plantae and animalia. इनका डिस्कस हम अगले आगे चल के करेंगे, जो भी है इसका हम सारे फाइलम भी डिस्कस करेंगे। तो चलिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं वीडियो में।
Classification of eukaryotic cell. तो इसमें सबसे पहला जो आता है वो होता है यूनिसेलुलर। यूनिसेलुलर के मतलब से ही समझ में आता है, यूनि मतलब सिंगल। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनमें सिंगल सेल्स पाई जाती है, मतलब सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म। इसका सबसे बेस्ट और बेहतरीन एग्जाम्पल होता है अमीबा। अमीबा जो होता है इसमें न्यूक्लियस पाया जाता है, वैक्यूल पाए जाते हैं, इनको चलने फिरने के लिए इसमें स्यूडोपोडिया होते हैं, मतलब आभासी पाव। लेकिन इनको देखने के लिए आपको माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है। बहुत सूक्ष्म होते हैं, बहुत छोटे-छोटे, हमें आंखों से नहीं दिखाई देते हैं, इसीलिए इसमें माइक्रोस्कोप की ज़रूरत होती है। अगर हम इसमें यूनिसेलुलर के और एग्जाम्पल की बात करें तो इसमें आता है paramecium, bacteria and other one yeast, जिसको खमीर कहते हैं। और भी एग्जाम्पल हैं जैसे कि हमारा यूग्लीना हुआ, ये भी हमारे यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में ही आता है। अदर दूसरे की बात करते हैं मल्टी सेलुलर की। तो मल्टी सेलुलर को दो भागों में डिवाइड किया गया है। फर्स्ट विद सेल वॉल, ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनकी कोशिका में कोशिका भित्ति अर्थात सेल में सेल वॉल पाई जाती है, वो आते हैं विद सेल वॉल, जिसमें जितने भी प्लांट्स होते हैं, जितने भी हर्ब होती हैं, घास फूस, प्लांट, पौधे, सब्जी जितनी भी आती हैं, सभी की सेल के ऊपर सेल वॉल पाई जाती है, जिसको कोशिका भित्ति कहा जाता है। और अदर वन होता है विदाउट सेल वॉल, मतलब ऐसे ऑर्गेन, मतलब ऐसे जंतु, ऐसे जीव जिनकी सेल के ऊपर सेल वॉल का अभाव होता है, जैसे कि जलीय जंतुओं में मछली वगैरह कुछ भी हो। दूसरा जंगली में शेर, चीता, भालू, बिल्ली, सभी हम आप जैसे ह्यूमन बीइंग्स जितने भी हैं सारे के सारे विदाउट सेल वॉल वाली सेल में ही होते हैं। इन सेल्स को एनिमल सेल्स बोलते हैं।